मजराद पर जाना और चादर पोसी करना और फूल चलाना कहां तक कुरान वा हदीश में साबित है जहां तक बात है इसाले सवाब की तो वा तो हुजूर सल्लाव टाला अलेवसलम भी जन्नत अलबकी में जाया करते थे इसके लावा आज के दोर के हिसाब से जो रिवाज राइच कर रखे हैं वा कहा तक दुरूस्त है कुरान वा हदीश की रोस्नी में जवाब इनायत फर्माएं नवाजिस होगी बिस्मिल्लाहिरुरुוחμाने वर्रहीम सबसे पहली बात दुज 만든जी है कि जो रिवाज है वो बियान जो है वो नहीं कीया गया कि क् drums कौन से रिवाज है वो रिवाज जो है उनकी निशान दही करना वो स्वाल के अंदर जरूरी था ताकि उने रिवाजों को देखते हुए फिर इस स्वाल का जवाब देना जो है वो और ज़्यादा आसान हो जाता तो इस स्वाल के अंदर तीन चीज़ें बियान की गई हैं मजारात पे जाना नमबर दो चादर पोशी करना और नमबर तीन पूल चड़ाना मजारात पे जाना ये हदेश मुबारका से थाबित है नभी अक्रीम वालियुष आ हर साल शोःदाए उहुद के मजारात पे तशری्फ ले जाया करते थे दूसरी रुआयत में है कि नभी अक्रीम मंहाने मजारात पर जाने के होले से तालीम भी रिषाद फर्माई है और तरगी भी दिलाई है आप सल्लाइ ऩो यालों की स्ल्ना अवा फर्माते हैМ आप लो रोज़ रोशन की तरह माध़ होती है کہ مظہارات پہ جہانا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قول اور فعل دونوں سے سابط ہے اور جہاں تک تعلقہ پھول چڑھانا مظہارات پر پھول چڑھانے میں بھی انقطعاں کوئی حرج نہیں ہے اس کے حوالے سے بھی حدیث پا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گزر قبرستان میں سے ہوا دو قبر والوں کو عذاب ہو رہا تھا المختصر آپ نے ایک درختی ٹہنیہ لیں ان قبروں پر رکھ دیں صحابہ اکرام نے عرض کہ یا رسول اللہ इन टेहिडियों के रखने का फाइदा किया है तो आप सल्ले लिए वालियों सल्लम आने फरमाया जब तक ये तर रहेंगी अल्ला तबारिक वताला का जिकर करती रहेंगी और जहां पे रब लालमीन का जिकर होगा वहां पे रब की रहमत होगी जिससे मैयत का दिल जो है वो बहलेगा उसे इतमिनान और सकून की दौलत नसीब होगी तो फूल जो है जब कबर पर रखे जाते हैं वो तर होते हैं रब का जिकर करते हैं उनके जिकर करने से रब की रहमत होती है और जहां पर रब की रहमत होती है तो रब की रहमत के नजूल से जो मैयत है उसको इत्मिनानों सुकून की दौलत नसीब होती है तीसरी चीज़ है मजारात पर चादर चड़ाना मजारफ पर चादर चड़ाने के अगर चादर चड़ाने की जरूरइगा है एक से जाइद चादरें चड़ाने की शरीयत में अजाज़त नही है आला हजरत अदिमного बर्कात रहमतुलाहि गाले ने इस हुआले से सक्ती से मशना फरमाया है लिहाज़ा मजार के उपर अगर एक से जाइद चादरें चड़ाई जाए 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 ज ठाम बेतर है क्युंकि एक झाधाइ चाधरें च्ड़हना ये है, ये फजूल है और इसलाफ जह शराइए शर्यात मताहरा ने उसकी सकती से मजब्मत फराह हम परमाई है तो मजारात के उपर चादर चडाना सिर्फ और सिर्फ एक ही जाइज़ एक से जाइज़ चादरें चडाने के भी जाइज़त favored नहीं है निए इन बातों के साथ रब्लालेमीन की जनाब में धुआ है हम सब को सही माना में दीन इसलाम की तालिमात की अमल पहरा होने की तौफिक अदा फरमाए वाल्लाहु रसूलहु आलम बिस्वाब